एक हलचल भरे शहर में, जहाँ प्रौद्योगिकी फलफूल रही थी, रोहन और प्रिया नाम के दो भाई बहन रहते थे। वे अविभाज्य थे, हमेशा एक साथ नई चीजों की खोज और खोज करते थे, लेकिन जैसे जैसे वे बड़े होते गए, उनका स्मार्टफोन के प्रति आकर्षण बढ़ता गया। रोहन और प्रिया के स्मार्टफोन ने संभावनाओं की दुनिया खोल दी। बस कुछ टैप और स्वाइप से वे दोस्तों से जुड़ सकते हैं, नई रुचियों का पता लगा सकते हैं और अपने आसपास की दुनिया के बारे में जान सकते हैं। वे गेम खेलने, वीडियो देखने और दोस्तों के साथ बातचीत करने में घंटों बिताते थे। उनके फोन उनके लगातार साथी बन जाते थे। सबसे पहले रोहन और प्रिया के स्मार्टफोन जादुई उपकरणों की तरह लग रहे थे, जो उनकी उंगलियों पर अंतहीन मनोरंजन और जानकारी प्रदान करते थे, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, उनके अत्यधिक स्मार्टफोन उपयोग का असर पड़ने लगा। उन्होंने पाया कि वे बाहर कम समय बिता रहे हैं और वास्तविक जीवन के रोमांचों और अनुभवों से वंचित हैं। उनका ध्यान कम हो गया, जिससे उनके लिए कार्यों पर ध्यान केंद्रित करना या सार्थक बातचीत में शामिल होना मुश्किल हो गया और उनकी नींद खराब हो गई, क्योंकि वे देर रात तक अपनी स्क्रीन पर स्क्रॉल करते रहे। उनके माता-पिता ने रोहन और प्रिया में बदलाव देखा और चिंतित हो गए। वे जानते थे कि जिम्मेदारी से उपयोग किए जाने पर स्मार्टफोन मूल्यवान उपकरण हो सकते हैं, लेकिन वे अत्यधिक स्क्रीन समय के खतरों को भी समझते थे। एक दिन रोहन और प्रिया के माता-पिता ने उन्हें दिल से दिल की बातचीत के लिए बैठाया। उन्होंने अपने स्मार्टफोन के उपयोग में संतुलन खोजने, सीमाएं निर्धारित करने और वास्तविक जीवन की बातचीत और अनुभवों को प्राथमिकता देने के महत्व को समझाया। रोहन और प्रिया ने अपने माता-पिता की बातें ध्यान से सुनी। उन्होंने महसूस किया कि जबकि स्मार्टफोन कई लाभ प्रदान कर सकते हैं, उन्हें इसके उपयोग के प्रति सचेत रहने और अन्य गतिविधियों के लिए समय निकालने की भी आवश्यकता है, जो उनके दिमाग, शरीर और आत्मा को पोषण देते हैं। उस दिन के बाद से रोहन और प्रिया ने अपने ऑनलाइन और ऑफलाइन जीवन के बीच संतुलन बनाने का सचेत प्रयास किया। उन्होंने अपने स्क्रीन समय की सीमा तय की, आउटडोर खेल और पारिवारिक गतिविधियों के लिए समय निकाला और अपने प्रियजनों के साथ आमने-सामने बातचीत को प्राथमिकता दी।
जैसे ही उन्होंने इस नए संतुलन को अपनाया, रोहन और प्रिया ने पाया कि वर्तमान क्षण में जीने पर जीवन अधिक समृद्ध और अधिक संतुष्टिदायक था, और यद्यपि उनके स्मार्टफोन उनके जीवन में मूल्यवान उपकरण बने रहे, लेकिन अब उन पर उनका अधिकार नहीं रहा। वे केवल सोच समझकर और जानबूझकर उपयोग किए जाने वाले उपकरण थे, जो उन्हें उपभोग करने के बजाय उनके जीवन को बढ़ाते थे।